नमस्कार दोस्तों स्वागति आपका हमारे यूटूब चैनल पर और आज हम इस उड़ में बात करने वाले हैं नए जमाने की कुछ ऐसे इन्वेंशन्स के बारे में जो आने वाले समय को बिलकुल बदल देंगे तो चलिए हमारे वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले बात क उपनका रहरा नए होगी कि एक नॉन इलेक्ट्रिकल वाशिंग मशिन है और इसमें कपड़े धोनी के यिया आपको सिम्प्ली इसको ओपन करके였 में कपड़े डालने होते हैं और कपड़े डालने के बाद पानी जालने के बाद इसको पैक करके रखा जाता है फिर इसके नीचे एक पेडल दिया हुआ होता है और इस पेडल को बार बार उपर नीचे करने से ये मशिन अपना काम करना शुरू कर देती है और जब कपड़े पूरी तरह से साफ हो चुके होते तब इसके उपर एक बटन दिया होता है और उसको दबाने से इसके अंदर जितना भी पानी मौज़ुद होता है वो सारा कुछ निकल जाता है इस गैजट का नाम है कपकुलर इंस्टेंट दोस्तों ये एक बहुती स्मार्ट गैजट है और इसका काम है किसी भी ड्रिंग को एक समान तापमान पर रखना नॉर्मली अगर किसी भी ड्रिंग की बात करे तो उसका तापमान आमत्वार पर बढ़ता रहता है और ऐसे में उस cold ring का मज़ा भी कम हो जाता है लेकिन अब इस gadget के साथ ये problem कभी नहीं होगी क्योंकि किसी भी cold ring के एक ship लेने के बाद सिर्फ आपको इस gadget पर उसको रखना है और ये gadget अपना काम करना शुरू कर देगा और इस cooling device की वज़े से आपकी cold ring खतम होने तक बिल्कुल पहले जैसे ही थंडी रहेगी हमारे अगले gadget का नाम है hover glide हमारे कंदे पर भारी भरकम बैग लेकर चलने से हमारे जोडों में दर्त होता ही है साथ ही read की हड़ी को भी बहुत सा नुकसान जेलना पड़ता है और इसी वज़े से आपके लिए बनाया गया है ये smart backpack और ये gadget आपकी back पर float करता रहता है और इस smart backpack पर एक spring suspension device लगा है जो की back का आपके शिरिर पर पढ़ने वाले भार का लगबग 80% तक कम कर लेता है और इस वज़े से आपको इस back के साथ चलने में भी कोई परेशने नहीं होती है और इस spring system की वज़े से आपके back को जटके लगने की भी कोई समस्या नहीं होती है हमारा अगला gadget है paid backpack दोस्तो इस back का इस्तमाल आपके पेट को रखने के लिए कर सकते है और इसके अंदर आपके पेट को बिलकुल आरामदायक मेजस होगा और इस back के front और side में holes दिये गया है ताकि इस back के अंदर आपके पेट को सास लेने में कोई भी परेशानी नहीं हो और इस back के side में आप अपना water bottle भी रख सकते है और इसके पेचे मौझूद zip के अंदर आप अपना smartphone भी रख सकते है यहे print brush XDR दोस्तो यह एक खास किसम का आदोनिक printer machine है और आप कोई बात जानकर हरानी होगी कि यह device किसी भी surface पर text print कर सकती है और इसको इस्तमल करना भी कापी आसन होता है आपको सबसे पहले अपने smartphone में paint brush XDR नाम का application डाउनलोड करना होगा और फिर जो भी text आपको surface पर print करना है उसको mobile के अंदर डालना होगा फिर इसके उपर एक button दिया होता है और उस button को दबाते हुए आपको surface के उपर left से right side में slide करना होगा और आपका text print हो जाएगा और दोस्तों यह छोटा सा gadget, metal, plastic, wood और यहां तक की कपड़ों पर भी print कर सकता है यह Threadsmith दोस्तों Threadsmith नामक company ने यह बनाया है और आपको बता दे कि यह कपड़ा इस तरह के धागों से बना होता है कि इस पर किसी भी तरह का पानी गंदगी नहीं टिक पाती है एक cotton के कपड़े पर एक hybophobic material की coating करके इस जादवी कपड़े को बनाया गया है और hydrophobic material की coating करने की वज़े से इस material पर कोई भी पानी और तरल बदार्थ नहीं टिक पाता है गंदा करने की बात तो दूर की है लेकिन इस कपड़े पर कोई भी liquid तज़ भी नहीं कर पाता है यह है जियो और्बिटल वील यह एक आदोनिक electrical wheel है और इस wheel को लगाने से आप अपने bicycle को एक electrical bicycle में बदल सकते हैं और इसका इस्तमल करने के लिए आपको बस इतना करना है कि आपकी bicycle का front tire निकाल के इसको लगा देना है और इस tire के अंदर लगी battery replaceable होती है जिससे आप इसे एक बार के charge में 30 km तक दोड़ा सकते है और मान लीजे कि एगर बीच में ही इसकी charging कतम हो जाए तो फिर भी आप इसका इस्तमाल normal bicycle की तरह कर सकते है यह है neck feet दोस्तों यह कापी advanced footwear है और इनको specially beach पर ही enjoy करने के लिए बनाया जाता है और यह सेच में कापी smooth और cut proof भी होते है और cut proof होने की वज़े से यह आपके foot को कापी secure रखते है और इसके water proof होने की वज़े से आप इसका इसका इस्तमाल पाने की अंदर भी कर सकते है और इन्हें use करना भी कापी आसान होता है यह बस आपके पेरों पर चिपक जाते है और यह इतने हलके होते है कि आपको इनके पेरे रेने का एसास भी नहीं होता है यह है फनशेल दोस्तों ए अमरेला कापी कमाल का बैकपैक अमरेला है और इसे खास तोर पर ट्रेवलर्स के लिए बनाया गया है और इस बैकपैक में कापी कमाल के फैंस दिये हुए होता है एक होता है पीछे बैकपैक में और दूसरा अमरेला के बीच में और इस वज़े से किसी भी मोसे में बेलकुल कमपोटेबल फिल होता है और इस Amarilla को open और close करना भी कापी आसान होता है और इसे open और close करने के लिए आपको बस इसका button दबाना होता है यह है लेक seat दोस्तो इस seat को आप पहन सकते है जिहां दोस्तो यह एक wearable seat होते है और इसका इस्तमाल आप कहीं भी कर सकते हैं और इसका इजात इस बात को ध्यान में रखते हुए किया है कि आपको इसको पहनने में आसानी हो सके इसे पहन कर आप आसानी से चल भी सकते है और जहापर भी बेटना है इसको खोल कर बेट सकते है और ये चेर कापी लाइट वेट होते है और ये 120 किलो तक का भी भार उटा सकती है और इसको जिस कमपनी ने बनाया है उस कमपनी का दावा है कि ये आपके बोड़ी पोस्चर को बिल्कुल सही रखने में मदद करती है दोस्तो ये एक कमपेक्ट वेहिकल होता है और इसकी बनावड कापी कूल है और ये 32 किलोमेटर प्रतिगंटा के रफ्तर से दोड़ सकता है और इसे एक बार चार्ज करने पर 35 किलोमेटर तक चला सकते है और इसके सबसे खास बत यह है कि इसको कई पर भी चार्ज कर सकते है इसके अलवा इसमें डिस ब्रेक भी दिये गये है और इसके आगे की तरफ एक सस्पेंशन लगा है यहे की बैग दोस्तों यह एक हाई टेक मल्टी मिडिया बैग है और इसके अंदर आप नॉर्मल बैग की तरह ही अपना सामन कैरी कर सकते है लेकिन इसके अंदर कापी सारी एडवांस टेकनोलोजी का इस्तमाल किया गया है और इसके पीचे की तरफ एक RGB लाइट वाली LED दी गई है जिसकी मदद से आप अपने पसंदिदा टेक्स्ट इमेजेस पीचे की तरफ शोग कर सकते है साती इसके अंदर 10 वेट के Bluetooth स्पीकर भी दिये गये है और साती इस बैक के अंदर 13600 इमेज की बेटर भी मिलती है और इसके साथ आप अपने स्मार्टफोन को भी चार्ज कर सकते है इसके अलवा इस बैक के अंदर एक GPS डिवाइस भी लगा होता है और इसके अंदर आप 13 इंच के लैपटोप भी कैरी कर सकते है दोस्तों इन सारे गैजट में से आपको कौनसा गैजट सबसे अच्छा लगा ये आप हमें कमेंट वाक्स में ज़रूर बताए और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एन शेयर जरूर करे और अगर आप इस चैनल पर नए है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके पास विलेबल आइकन को दबाये और और पे क्लिक करें मैं आपसे मिलता हूँ किसी और वीडियो में और तब तक के लिए नमस्कार